हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola G thirty one Android mobile phone में आप charging sound and vibration setting को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं और इस सेटिंग को इनेबल करने के बाद आप इसे कैसे यूज़ कर पाएंगे, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको सेटिंग पेज में नीचे की साइड आना है और यहाँ पर आपको ये साउंड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसे सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको साउंड के इस पेज में नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको charging sound and vibration का ये ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसके सामने वाले बटन को आपको सिलेक्ट करके इसे इनेबल कर देना है। अब ये सेटिंग जो है इनेबल होने के बाद काम कैसे करती है मैं आपको ये बता देता हूँ। तो यहाँ पर जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन को अपने चार्जर से कनेक्ट करेंगे तो आपका जो चार आपका जो मोबाइल फ़ोन है वो एक साउंड क्रिएट करेगा। तो मैं अपने फ़ोन को जो है यहाँ पे चार्जर से कन-, कन-, जैसे ही कनेक्ट करूँगा तो आप देखेंगे कि मेरा फ़ोन जो एक साउंड क्रिएट करेगा और एक vibration भी क्रिएट करेगा। इस तरीके से मैं दोबारा आपको करके दिखा देता हूँ। ठीक है, तो इस तरीके से एक साउंड क्रिएट करता है जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन को चार्जर से कनेक्ट करते हैं तो। ठीक है, और आपको vibration की आवाज़ तो सुनाई तो नहीं देगी, लेकिन आप जब चार्जर कनेक्ट करेंगे अपने फ़ोन के साथ तो आपके हाथों में एक जो है vibration आपको महसूस होगी। ठीक है, तो ये सेटिंग जो है इनेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है। ठीक है, अब मैं आपको जो है इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका भी बता देता हूँ कि कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन में इस सेटिंग को शॉर्टकट तरीके से ढूंढ सकते हैं। इसके लिए आपको सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। फिर इसके बाद आपको सबसे ऊपर यहाँ पे टाइप कर लेना है, यहाँ पे सर्च सेटिंग में सर्च सेटिंग का ये ऑप्शन देखना है, इसे आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है charging sound and vibration, charging sound and vibration. ठीक है, और नीचे की साइड में ये ऑप्शन शो हो जाएगा charging sound and vibration का। जब ये ऑप्शन शो होगा तो आपको इसे सिलेक्ट कर लेना है। इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको शॉर्टकट तरीके से इस सेटिंग में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को हाईलाइट करता है। इस तरीके से आप जो है इस सेटिंग को शॉर्टकट तरीके से ढूंढ सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में।